हम क्लास एट्थ चैप्टर फर्स्ट ध्वनि कविता पढ़ेंगे। ध्वनि कविता के लेखक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है। मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर। जगा एक प्रत्युष मनोहर, पुष्प पुष्प से तंद्रा लस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। ये जो कविता है, इसमें सूर्यकांत त्रिपाठी जी ने युवा पीढ़ी को प्रोत्साहन देते हुए कहते हैं कि मेरा अंत, यानी मेरा अंत अभी संभव नहीं है, क्योंकि जब तक मैं युवा पीढ़ी को जागृत यानी कि जगह नहीं देता हूँ, उनके आलस को जब तक भगा नहीं देते हैं, उनके अंदर जब तक जोश नहीं भर देते हैं, तब तक उनका अंत नहीं हो सकता। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। इस पंक्ति में लेखक कहते हैं कि मेरे जीवन में अभी अभी तो बसंत आया है, अभी तो मेरे जीवन में उत्साह और नया जोश नया जोश आया है, अभी तो मुझे युवा पीढ़ी के अंदर नया जोश और उत्साह जगाना है। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्युष मनोहर। जैसा कि बसंत ऋतु आया है, बसंत ऋतु आते ही पेड़ों की जो डालियाँ होती है, कोमल कलियाँ होती हैं, उसमें नए नए हरे पत्ते उगने लगते हैं। लेखक कहते हैं, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। मेरा सपना है जो कि युवा पीढ़ी को अपने कोमल हाथों से वह जागृत कर सके, उनके अंदर जोश ला सके। यह कोमल कलियाँ, यहाँ पे कोमल कलियाँ, कोमल कलियों का अर्थ है, कोमल कलियों का अर्थ है युवा पीढ़ी है जो थोड़े कमजोर हैं, आलसी हैं, और उनके कमजोरी और आलसी को लेखक इस, इस कविता के माध्यम से दूर भगाना चाहते हैं।
पुष्प पुष्प से तंद्रा लस लालसा खींच लूँगा मैं, मैं अपने नव जीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि तंद्रा तंद्रालस मतलब आलस से भरा हुआ जो व्यक्ति है उसको मैं उसके आलस से दूर करूँगा, उसके अंदर मैं जोश खींच दूँगा। जैसे कि एक नया पौधा जब हम लगाते हैं तो उस नए पौधे का निर्माण करने के लिए हमें उसमें सिंचाई और गुड़ाई करना पड़ता है। वैसे ही हमें भी युवा पीढ़ी को जागृत करने के लिए उनके अंदर जोश पैदा करना होगा। अपने नव जीवन का अमृत शहर सींच लूँगा मैं और अपने नए जीवन, यानी कि जो बसंत ऋतु में लेखक को नए जोश का हवन हुआ है, उसके ज़रिए वह युवा पीढ़ी को आकर्षित करना चाहते हैं। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी ना होगा मेरा अंत। कवि कहते हैं अभी मेरा अंत नहीं होगा क्योंकि मुझे युवा पीढ़ी के लिए नए द्वार खेलने हैं, उनके अंदर उत्साह जगाना है, युवा पीढ़ी को देश की उन्नति के लिए तैयार करना। इसलिए वह कहते हैं कि जब तक मेरा संकल्प पूरा नहीं होता, मैं युवा पीढ़ी को जब तक उनके अंदर जोश और उत्साह नहीं भर सकता, तब तक मेरा अंत नहीं होगा।